नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज की इस वीडियो में हम फीमेल इशू को डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। देखिए, बहुत सारे फीमेल्स का मैसेज आया मेरे पास कि जो periods के दौरान, यानी कि जो मेंस्ट्रुअल के दौरान लोग पेन रिलीफ खा लेते हैं, क्या वो सेफ़ है, उसको लंबे समय तक लेना चाहिए, और अगर नहीं लेना चाहिए तो क्यों नहीं लेना चाहिए, क्या कोई नेचुरल रेमेडीज़, होम रेमेडीज़ हैं जिससे हम इसको ओवरकम कर सकते हैं। पेन जो इतना ज़्यादा हो रहा है, अनबियरेबल पेन हो रहा है। देखिए, ये ऐसा थ्रॉबिंग टाइप का पेन होता है, मतलब होता है फिर रुकता है, होता है अचानक से, तो लोग उसको बर्दाश्त नहीं कर पाती हैं महिलाएं, तो क्या करती हैं, पेन रिलीफ टैबलेट्स खाती हैं। तो देखिए, अब ये टैबलेट्स ही तो हैं भाई, दवाइयाँ ही तो हैं, दवाइयों के अपने इफ़ेक्ट भी हैं तो साइड इफ़ेक्ट भी हैं। तो मेरे पास ये मैसेज आए कि क्या इनको लेना सही है और नहीं सही है तो क्यों नहीं सही है, क्या प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, हो सकती हैं। तो उन्हीं चीज़ों को आज के इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाली हूँ, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू से शुरू करते हैं। तो देखिए, आज का जो क्वेश्चन है, जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि क्या जो पेन रिलीफ टैबलेट्स ली जाती हैं वो लेनी चाहिए, और अगर वो लेनी चाहिए तो वो वर्क कैसे करती हैं, वो शरीर पे अफेक्ट कैसे डालती हैं, ठीक है। तो ये हमारा आज का टॉपिक है। लेकिन उससे पहले बहुत सारी महिलाओं को ये भी नहीं पता होगा कि आखिर मेंस्ट्रुअल में होता क्या है, जो periods होती हैं उसमें होता क्या है। तो देखिए, मैं आपको बताती हूँ। देखिए, ये नॉर्मल सा मैंने फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की डायग्राम बनाने की कोशिश की है, अच्छा नहीं बना है ज़्यादा, बट इट्स ओके। तो देखिए, मैंने बनाने की कोशिश की है। देखिए, ये मैंने दिखाया है फैलोपियन ट्यूब, ठीक है। फैलोपियन ट्यूब से यहाँ पर ये देखिए, ये ओवरी है, यहाँ पे मैंने दिखाया है ओवरी, ठीक है। और यही दूसरे साइड में मैंने ओवरी में मैच्योर एग्स दिखा दिए हैं, रेड कलर के एग्स का सिक्रीशन, ठीक है, एग्स डेवलप हो गए हैं। अब देखिए, यहाँ पे मैंने दिखा दिया है यूटेराइन लाइनिंग, ठीक है। यूटेरस की जो लाइनिंग होती है, ये यूटेरस होता है, और ये यूटेरस की ये रेड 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 रेड, ये देखिए, ये ऐसे, ये मैंने लाइनिंग दिखाई है, ठीक है। तो periods के दौरान यही लाइनिंग मोटी जब हो जाती है, पूरे महीने भर, वंस इन अ मंथ जब ये पूरी तरह से मोटी हो जाती है, तो यही लाइनिंग periods के दौरान यहाँ वेजाइना से एक्सक्रीट मतलब निकलती है, शेड होती है, झड़ती है, ठीक है। तो वो होता है periods, ठीक है।
अब देखिए, अगर एग्स निकल गए हैं, periods आ गया तो मतलब प्रेगनेंसी नहीं है। लेकिन अगर ये एग्स जो हैं, ठीक है, ये क्या करते हैं, प्रेगनेंसी के केस में ये जो एग रिलीज़ हुए हैं यहाँ पे लाइनिंग के थ्रू शेड होकर के नहीं निकलते हैं। ये क्या करते हैं, ये एग्स इसी लाइनिंग पे रेस्ट पोजीशन में आ जाते हैं, आराम से रहते हैं, ठीक है। तो प्रेगनेंसी में यही एग्स इस लाइनिंग पे आराम से रहते हैं, तो शेड, ये जो वॉल्स बन गई हैं, मोटी हो गई हैं, ये शेड होकर झड़ करके बाहर नहीं निकलती हैं, यानी कि ब्लीडिंग नहीं होती है। तो ये होता है periods, ठीक है। तो अब देखिए दर्द क्यों होता है आखिर, इतनी छोटी सी तो प्रोसेस है, इसमें दर्द क्या होना है, तो मैं आपको बताती हूँ। देखिए क्या होता है कि जो ये यूटेरस की लाइनिंग होती है ये एक विशेष प्रकार की सेल्स की बनी होती है जिनका नाम होता है एंडोमेट्रियल सेल्स, ठीक है। ये यूटेरस की जो लाइनिंग होती है इन्हीं सेल्स की बनी हुई होती है, ठीक है। ये एंडोमेट्रियल सेल्स क्या होती हैं, जब शेड होती हैं यानी कि जब झड़ना शुरू करती हैं तो क्या करती हैं, एक स्पेशल टाइप का केमिकल, जैसे कि आपको पता है अपनी पूरे बॉडी में केमिकल लोचा इधर उधर होता ही रहता है, ठीक है। तो मैं देखिए फिर ये क्या करता है, एक स्पेशल टाइप का केमिकल जिसको हम कहते हैं प्रोस्टाग्लैंडीन्स, ठीक है, प्रोस्टाग्लैंडीन को रिलीज करता है। तो जब ये प्रोस्टाग्लैंडीन निकलता है तो ये क्या करता है, खून की ग्रंथियों को यानी कि ब्लड वेसल्स को सिकोड़ देता है, ठीक है। तो जब ब्लड वेसल्स सिकुड़ जाती हैं तो जो मसल्स की लेयर होती हैं वो भी सिकुड़ जाती हैं और उसकी वजह से क्या होता है, दर्द होती है, ऐंठन होती है, क्रैम्प होता है, ठीक है। यानी कि जो केमिकल निकल रहा है कौन है, प्रोस्टाग्लैंडीन्स, ठीक है। तो ये एक बेसिक सा कॉन्सेप्ट मैंने आपको देने की कोशिश की कि दर्द क्यों हो रहा है। अब अपना जो इम्पोर्टेंट सवाल है वो ये है कि क्या दवाइयाँ लेनी चाहिए। तो देखिए दवाइयाँ लेना इज़ ओके, पेन होने वा-, periods आने वाला है उससे एक दो दिन पहले आप दवा लेना शुरू कर दीजिए, पेन मैनेजमेंट में इजी रहेगा। लेकिन अभी मार्केट में कौन-कौन सी दवाइयाँ हैं देखिए ये भी देख लेते हैं। एसिटामिनोफेन, पैमाब्रॉम, पायरिलामाइन टैबलेट्स, आइब्यूप्रोफेन, आइब्यूप्रोफेन में डिफरेंट डिफरेंट एडविल, मोट्रिन, आईबी और भी बहुत सारे हैं, और नेप्रोक्सन सोडियम एलीव के नाम से ये कुछ दवाइयाँ मार्केट में मौजूद हैं। तो देखिए एसिटामिनोफेन लंबे समय तक नहीं लेना चाहिए क्योंकि ये लीवर से जुड़ी समस्याओं को भी कॉज करता है, ठीक है। तो लेना ठीक है लेकिन इनमें पूरी तरह से निर्भर होना ये बहुत गलत बात है।
ठीक, अब ये करती क्या क्या है देख लीजिए। पहला तो ये कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, ठीक है, अगर आप आदी हैं हर महीने दवा खाने की तो कॉन्स्टिपेशन हो सकता है। और क्या हो सकता है, एसिड रिफ्लेक्स, ठीक है, जैसे कुछ लोग जब डकार लेते हैं तो मुंह से ऐसा लगेगा कुछ ऐसा जल रहा है इधर इतने एरिया में, तो एसिड रिफ्लेक्स। और क्या हो सकता है, नौसिया एंड वॉमिटिंग, आपको उल्टी जैसा लगेगा तो साथ ही साथ उल्टी हो भी सकती है, ठीक है। और क्या, स्टमक पेन, पेट में दर्द होगा, ठीक है। और क्या होगा, irregular heart beat and chest tightening. तो जो ये रेगुलर कंटिन्यूस दवा पे डिपेंडेंट है पूरी तरह से, बिना दवा लिए दर्द जाना ही नहीं है, थोड़ा सा बर्दाश्त हो ही नहीं सकता, तो चेस्ट भी टफ हो जाते हैं, ठीक है। जो चेस्ट होता है वो भी, उसमें भी टाइटनेस आने लगती है लंबे समय तक आप दवा पे डिपेंड हैं तो। डिजीनेस, किसी भी काम में आपको कंसंट्रेशन ही नहीं बनेगा, ठीक है। और क्या होगा, डायरिया भी हो सकता है और स्टमक अल्सर भी हो सकता है। और स्टमक अल्सर होता है तो एक अलग सा अल्सर स्टमक के अंदर घाव हो जाएगा और फिर ब्लीडिंग होगी। तो ये कुछ दवाइयों को, और एसिटामिनोफेन के केस में मैंने बताया अगर आप इस पर पूरी तरह से डिपेंड हैं तो लीवर से जुड़ी समस्याएं हो सकती हैं, ठीक है। अब देखिए, अब आपका अगला सवाल होगा कि दवाइयाँ ना खाएं तो करें क्या। तो देखिए करना क्या है आपको कि सबसे बड़ी चीज़ जो करनी है, हमारे पास होम रेमेडीज़ बहुत सारी हैं। आप क्या कर सकते हैं, हॉट कंप्रेस, ठीक है, लोअर एब्डोमेन रीजन में, पेल्विक रीजन में आप क्या कर सकते हैं, गर्म पानी वाला जो तकिया टाइप का आता है उसको आप थोड़ा सा रख सकते हैं, गर्म पानी बॉटल में भर के उसको रोल ऑन कर सकते हैं अपने पेट के ऊपर। और क्या कर सकते हैं, स्टे हाइड्रेटेड। आप जितना ज़्यादा पानी पिएंगे, पानी पीना छोड़ना नहीं है आपको उस दौरान, क्योंकि देखिए क्या होता है periods के दौरान ब्लोटिंग होती है, ऐसा लगता है पेट भरा भरा है, गैस ज़्यादा हो जाती है। तो ब्लोटिंग से बचने के लिए आपको पानी ज़्यादा आप पिएंगे तो क्या होगा, देखिए ब्लड फ्लो बढ़ेगा, जितना पानी आप पिएंगे उतना ज़्यादा ब्लड फ्लो बढ़ेगा। और क्या होगा, मसल्स रिलैक्स होंगी। जो मैंने आपको यहाँ बताया था कि मसल्स की लेयर कॉन्ट्रैक्ट हो गई हैं, सिकुड़ गई हैं, उनको रिलैक्स करना है, पानी ज़्यादा पीना पड़ेगा। पानी ज़्यादा पिएंगे तो मसल्स भी रिलैक्स होंगी, और जब मसल रिलैक्स हो जाएंगी तो क्रैम्प अपने आप, दर्द थोड़ा धीरे धीरे पहल कम ही होगा, क्योंकि जो वो दर्द किस वजह से हो रहा था, यूट्राइन के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से जो दर्द हो रहा था वो धीरे धीरे अपने आप कम होने लगेगा, ठीक है। आखिर दर्द क्यों हो रहा था, दर्द इसी वजह से हो रहा था ना कि ब्लड, ब्लड वेसल्स सिकुड़ गए, ब्लड वेसल्स के सिकुड़ने की वजह से ये यूट्रस की जो वॉल है ये भी सिकुड़ गई, और ये सिकुड़ गई तो क्रैम्प हो रहा है, ठीक है।
फिर उसके बाद एक्सरसाइज। देखिए सबसे ज़्यादा महिलाओं में ये प्रॉब्लम है, ये चीज़ को लेके भ्रांति है कि एक्सरसाइज नहीं करना है उस दौरान, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो महिलाएं कंटिन्यूअस एक्सरसाइज करती रहती हैं उनको पेन बहुत कम होता है इन कंपैरिजन टू दोज जो एक्सरसाइज फॉलो नहीं करती हैं। तो अगर आप डेली रूटीन में हैवी एक्सरसाइज कर रहे हैं तो ठीक है ना, इस टाइम पे आप थोड़ा सा हल्का एक्सरसाइज कीजिए, बट एक्सरसाइज ज़रूर कीजिए। एक्सरसाइज करने से कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बस हाँ आपको पेन थोड़ा सा कम ही होगा। हाँ थोड़ा सा आप, आपको लगता है कि मैं थक गई हूँ, लेकिन अगर थोड़ी सी भी एक्सरसाइज करेंगे तो पेन कम हो जाता है, ठीक है। तो एक्सरसाइज आपको रेगुलर बना के चलना है, क्योंकि एक्सरसाइज से ब्लड फ्लो बढ़ होता रहेगा और जब ब्लड फ्लो अच्छा होगा पूरे बॉडी में तो क्रैम्प वाली सिचुएशन नहीं आएगी, ठीक है। और क्या कर सकते हैं, मसाज। आप पेल्विक रीजन में थोड़ा सा मसाज कर सकते हैं। मसाज करने से क्या होगा, ये एक एक्यूपंचर टाइप की थेरेपी है, एक्यूप्रेशर टाइप की, सॉरी। तो मसाज करेंगे तो पॉइंट्स जब प्रेस होंगे तो जो ब्लोटिंग वाली कंडीशन है वो कम होगी, और जब पॉइंट प्रेस होंगे तो ब्लड फ्लो भी बढ़ेगा और क्रैम्प भी नहीं होगा। और दूसरी जो ऑप्शन है वो है कि हर्बल टी मार्केट में जो अवेलेबल है, आप हल जिंजर वाली, अदरक वाली चाय, तुलसी की चाय और ये सारी जो हर्बल टी मार्केट में अवेलेबल है वो आप पिएँ तो भी आपको अच्छा लगेगा, ठीक है। तो दिस इज़ जो भी मेरी तरफ से मैंने जितना सोचा आपको बताने के बारे में मैंने बताया। इसके आगे भी मैं इससे रिलेटेड कुछ और वीडियोस अपलोड करने वाली हूँ। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो यूट्यूब पे एक हमारा और एक चैनल है फ्रेंड्स, मैं रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ आपसे कि यूट्यूब पे हमारा एक और चैनल है tendirectionsnews के नाम से, प्लीज़ एक बार उस चैनल को भी विज़िट कीजिए, वहाँ पे भी सब्सक्राइब कीजिए। और मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ कि अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को share कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। Thank you very much.